यार एक कहानी है जो सपोर्ट और मोटिवेशन के बारे में है, जिसका उद्देश आपको प्रेरित करना और सहयोग का महत्व समझाना है। सपनों की उरादन नीव एक छोटे से गाव में रहने वाला लड़का था। उसकी आखों में बड़े सपने थे, लेकिन उसकी स्थिती और संसाधनों की कमी ने उसे कई बार हदोत साहित कर दिया। उसकी गाव में बहुत कम लोग ही शहर जाकर बड़े-बड़े काम कर बादे थे। नीव ने हमेशा सुना था कि अमारे सपने बहुत बड़े हैं, ये पूरे नहीं हो सकते। लेकिन नीव के सपने उसकी कलपना से भी बड़े थे। नीव का सपना था कि वर एक सफ़र इंजिनियर बने और अपने गाव को तकनीकी प्रगती की राव पर ले जाए। उसके माता पिता किसान थे और उन्होंने अपने बेटे के हर सपने को साकार करने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन गरीबी और संसाधनों की कमी से नीव के रास्ते में कई अर्चने आए। रुकावतों का सामना नीव जब दस्वी कक्षा में था, तब उसकी मुलाकात हुई एक शिक्षक से जिनका नाम था रामकिशोर। रामकिशोर सर नीव के स्कूल में नए आय थे और वे शिक्षा के साथ साथ छात्रों को प्रेरित करने में भी विश्वास रखते थे। एक दिन नीव ने रामकिशोर सर से अपनी कथनायों और सपनों के बारे में बात की, रामकिशोर ने उसकी बातों को ध्यान से सुना और कहा, नीव, सपने देखना आसान है, लेकिन उन्हें पूरा करना कथन होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं की आसंदाग है, अगर थान लिया कि वहार नहीं मानेगा लेकिन उसकी चुनौतिया खत्म नहीं होई उसके पास ट्यूशन के पैसे नहीं थे और कई बार तो किताबे खरीदने तक के लिए पैसे नहीं होते थे नीर ने अपने घर के पास के एक छोटे से धाबे में काम करना शुरू किया ताकि वह कुछ लोगों ने उसे हतोत साहत किया, लेकिन कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने उसकी मदद की. उसकी टीचर रामकिशोर ने उसे मुफ्ट्यूशन देना शुरू किया और गाव के कुछ लोगों ने उसकी किताबों का इंतजाम किया, नीर के माता पिता भी उसके लिए हर तरह से सपोर्ट करने लगे, वे उसकी हर जरूरत को पूरा करने के लिए खुद से समझौता करते, लेकिन नीर की बढ़ाई में कोई कमी नहीं आने दी. इस तरह नीर को अपने आसपास के लोगों से मानसिक और आर्थिक रूप से सपोर्ट मिलना शुरू हो गया, मोटिवेशन की शक्ती. एक दिन नीर को एक बहुत बड़ा एक्जाम देना था, जिसके लिए वह लंबे समय से तयारी कर रहा था. लेकिन एक्जाम से एक रात पहले नीर बहुत तनाव में था. उसने सोचा कि अगर वह असफल हो गया तो क्या होगा? तब ही रामकिशोर सर ने उसे फोन किया और कहा, नीर, जिन्दगी में असफलता से डरना नहीं चाहिए. ये तुमारी मेहनत का परिनाम है, और मेहनत कभी बेकार नहीं जाती. अगर आज असफल हो भी जाओ, तो ये तुमारे अगले प्रयास की नीव बनेगा. बस विश्वास रखो, ये शब नीर के लिए एक नई उर्जा लेकर आए. उसने खुद को समाला और एक्जाम में अपनी पूरी मेहनत जौग दी. सफलता की और कदम नील ने अपने एक्जाम में शांदार प्रदर्शन किया और उसे शहर के एक पतिष्टित कॉलेज में इंजीनियरिंग के लिए दाखिला मिल गया. ये सिर्फ उसकी मेहनत और लगन का परिनाम नहीं था, बलकि उन सभी लोगों का सहयोग भी था जिन्होंने उसके सपनों को साकार करने में उसकी मदद की थी. नील ने कभी पीछे मुर कर नहीं देखा. उसने अपनी पढ़ाई में और मेहनत की और आखिलकार एक दिन ऐसा आया जब वह एक सफल इंजीनियर बन गया. उसने अपने गाव में तक्नीकी बदलाव लाने का सपना देखा था और अब वह उस सपने को साकार कर रहा था. उसने गाव में एक नया तक्नीकी केंडर खोला जहां बच्चों को मुफ्ट में शिक्षा और तक्नीकी प्रशिक्षन दिया जाता था उसने गाव के कई युगाओं को नौक्री दिलाने में मदद की और उनके सपनों को पूरा करने के लिए उनका मारदर्शन किया सपोर्ट और मोटिवेशन का महत्व नील की कहानी इस बात का प्रमान है कि किसी भी सपने को पूरा करने के लिए केवल आपकी मेहनत ही नहीं भलकि सही समय पर मिलने वाला सहयोग और मोटिवेशन भी महत्वपूल होता है यदि नील के माता पिता उसके शिक्षक और गाव के लोग उसे सपोर्ट नहीं करते तो शायद वह अपने सपने तक नहीं पहाँच पाता निशकर सकर सपनों की उड़ान आसान नहीं होती लेकिन अगर आपके साथ सही लोग खड़े हो और आप अपनी मेहनत और संकल्प के साथ आगे बढ़ते रहें तो कोई भी मनजिल दूर नहीं होती सपोर्ट और मोटिवेशन जीवन में वह इंधन है जो आपको हर कठनाई से पार पाने की ताकत देता है नीर की कहानी हमें ये सिखाती है कि जिंदगी में कभी हार नहीं माननी चाहिए और अगर हम दूसरों की मदद और मारदर्शन से प्रेरित होकर आगे बढ़ें तो हम कुछ भी हासिल कर सकते हैं शिक्षा, सपनों को पूरा करने के लिए मेहनत और लगन सबसे जरूरी है सायोग और समर्थन किसी भी व्यक्ति की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है असफलता के दर से हार मानने की बजाए उसे सीखने के आफसर के रूप में देखना चाहिए प्रिरना और सही मारदर्शन जीवन में नई दिशा देने का काम करते है